नमस्कार, आप देख रहे हैं Glibs News. राहुल द्रविड़ ने एक बार फिर दिखा दिया है कि वे दुनिया के तमाम क्रिकेटरों से कुछ अलग हैं। भारतीय अंडर-19 टीम को उनके मार्गदर्शन में विश्व कप दिलाने वाले इस महान शख्स ने अब बीसीसीआई द्वारा घोषित इनामी राशि पर सवाल उठाया है। बीसीसीआई ने विश्व कप विजेता भारतीय अंडर-19 टीम के खिलाड़ियों के लिए 30-30 लाख रुपए, द्रविड़ के लिए 50 लाख और स्पोर्ट्स स्टाफ के लिए 20-20 लाख रुपए के इनाम की घोषणा की थी। भारत ने पिछले दिनों न्यूजीलैंड को 8 विकेट से हराकर रिकॉर्ड चौथी बार अंडर 19 विश्व कप खिताब जीता था। मीडिया रिपोर्टर के अनुसार द्रविड़ ने खुद के लिए ज्यादा इनामी घोषणा किए जाने पर सवाल उठाए हैं। उनके अनुसार कोच और स्पोर्ट स्टाफ की इस जीत में बराबर की हिस्सेदारी है और सभी को बराबर इनामी राशि दी जानी चाहिए। द्रविड़ वैसे भी हमेशा टीम और स्पोर्ट स्टाफ में भेदभाव के खिलाफ रहे हैं। द्रविड़ का मानना है कि सपोर्ट स्टाफ के सहयोग के बिना भारतीय टीम ये ऐतिहासिक सफलता हासिल नहीं कर पाती। बीसीसीआई की घोषणा के अनुसार द्रविड़ को 50 लाख रुपए मिलेंगे। दूसरी तरफ गेंदबाजी coach Paras Mhambrey, fielding coach Abhay Sharma, physiotherapist Yogesh Parmar, trainer Anand Date, massager Mangesh Gaikwad और वीडियो एनालिसिस देवराज राउत को 20-20 लाख रुपए मिलेंगे। भारतीय टीम के सभी 15 सदस्यों को 30-30 लाख रुपए मिलेंगे। न्यूजीलैंड के विश्व कप जीतकर लौटने के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी द्रविड़ ने जीत का श्रेय खिलाड़ियों के साथ-साथ अपने पूरे सपोर्ट स्टाफ को दिया था। उन्होंने ये भी कहा था कि जब उन्हें कई बार ज्यादा महत्व मिलता है तो उनके लिए स्थिति असहज हो जाती है, क्योंकि टीम की सफलता में पूरे सपोर्ट स्टाफ का बराबरी का सहयोग है।